मराठा आरक्षण के नाम पर जहां राज्य के अलग अलग जिलों में हिंसक वारदातें हो रही हैं, वहीं दूसरी तरफ मराठा आरक्षण के नाम पर ही 12 से ज्यादा आंदोलनकारियों ने अब तक आत्महत्याएं की हैं। अकेले बीड जिले में अब तक तीन आत्महत्याएं हो चुकी हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूं बीड के शिवरली गांव में और आप मेरे पीछे जो ये पानी की टंकी देख रहे हैं, बीते हफ्ते 44 साल के शत्रुघ्न ने इसी पानी की टंकी से कूद कर जान दे दी और उनका ये कहना था कि राज्य सरकार जो है वो अपना रुख साफ नहीं कर रही है मराठा आरक्षण को लेकर और यही कारण है कि कई महीनों तक आंदोलन करते हुए जब वो राज्य सरकार से नाराज हुए तो उन्होंने इसी पानी की टंकी से कूदकर आत्महत्या कर ली। मेरे साथ यहाँ पर शत्रुघ्न के कुछ गांव वाले मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार उनको आत्महत्या क्यों करनी पड़ी। आप अपना नाम बताइए और शत्रुघ्न काशिद जो हैं उन्होंने आत्महत्या की है मराठा आरक्षण की मांग को लेकर, लेकिन क्या आखिरकार ऐसा हो गया?
शेख शेख महीना शेख मोहम्मद।
आंदोलन तो अभी बाकी लोग कर रहे हैं, शांतिपूर्ण तरीके से किया जा सकता था, क्या नाराजगी थी उनकी?
नाराजगी खाली आरक्षण के लिए ऊपर गया, हम वहाँ रुके वाले थे, ऊपर जाके नी झंडे बांधा, झंडे के नीचे उतर के आया, वहाँ से कूदी मारे नीचे, खाली आरक्षण के लिए। मेरे को आरक्षण होना और लगे लगे होना, उसलिए पुलिस वो बाजू में खड़ रहे थे उधर बाजू में दूर, उन्होंने चलाने के थे उन्होंने भी, और दूसरे गांव वाले पब्लिक यहाँ थी, बहुत पब्लिक थी, पचास साठ लोग थे वहाँ, तो उसलिए ऊपर चलाते चलाते उड़ी मारे उन्हें।
अच्छा, आपके गांव में भी आंदोलन मराठा आरक्षण को लेके वो कर रहे थे क्या?
हाँ, हुआ था ना, चालू हुआ था ना इधर, रोड रुको आंदोलन हुआ था उस जगह पर, इधर पिपले में हुआ, बाहर गांव को हुआ, वो सब इधर चालू था, इधर भी वो चालू था, तो उस वक्त इन्हें चिल्लाते आया इधर से ऊपर गया, ऊपर ऊपर जाके ऊपर झंडे बांधा, झंडे बांध के नीचे उतरिया, नीचे उतर के वहाँ से उड़ी मारिया।
ठीक है, आप बताइए कि आप लोग भी आंदोलन में हिस्सा लेते होंगे, कभी ऐसा लगा क्या कि शत्रुघ्न जो है वो इस तरीके से आत्महत्या कर लेंगे? अगर वो सरकार से नाराज चल रहे थे तो बातचीत की जा सकती थी, मनोज जरांगे तक आप अपनी बात पहुंचा सकते थे, लेकिन आत्महत्या अगर वो कर लेंगे, कभी ऐसा सोचा था आप लोगों ने?
नहीं, क्या है कि मराठा योद्धा मनोज जरांगे पाटिल साहब ने जो पिछले कुछ दिनों से अनशन पे बैठे थे, आमरण उपोषण के लिए बैठे थे, तब से पूरा जो मराठा युवा यूथ है वो सब डिस्टर्ब हो गया है मेंटली, और उनको ऐसा लग रहा है कि ये सरकार जो है आरक्षण देने में दिरंगाई जानबूझ के कर रहे हैं, इसलिए सब जो यूथ है या मराठा है वो सब ऐसा आत्महत्या का मार्ग उठा रहे हैं, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ भी कर रहा है। और ये जो शत्रुघ्न काशिद साहब थे, इन्होंने पिछले सात आठ दिन से, जब से जरांगे पाटिल साहब ने दोबारा अनशन चालू किया, आमरण उपोषण, तब से वो डिस्टर्ब हुए थे पूरे और गांव में घूम रहे थे कि हमको मराठा आरक्षण होना, मराठा आरक्षण दे दो, मनोज जरांगे पाटिल साहब से मुझे बात करनी है, उनको उनकी जान अच्छी है, बचनी चाहिए। और वो, वो उसी इसमें वो दुख में वो ऊपर चढ़ के उन्होंने खुदकुशी की है मराठा आरक्षण के लिए सिर्फ, और मनोज जरांगे साहब से बात करने बोल गए।
ठीक है, आपसे मैं बात करना चाहूँगा और ये समझना चाहूँगा कि मैं जब आ रहा था काशिद के बारे में मैंने जब पढ़ाई कर रहा था तो ये पता चला कि उस वक्त जब घटना हुआ तो पुलिस मौजूद थी, पुलिस ने कुछ किया नहीं क्या? क्योंकि ऐसा बताया जा रहा है कि पुलिस जो है वो तमाशा देखती रही।
नहीं, यहाँ पे पुलिस भी आई थी, उन्होंने भी बहुत अच्छे तरीके से उनको समझाया, उनको सपोर्ट किया, उनको अच्छे तरीके से गाइड करने का भी ट्राई किया कि आप नीचे आइए, हम मनोज जरांगे जी से भी बात करेंगे, सरकार से भी बात करेंगे, ये करना।
हम्म हम्म
लेकिन उनकी जो मेंटालिटी थी वो गई पाँच छः दिनों से वो उसी मूड में थे कि मनोज जरांगे साहब को सपोर्ट उनको करना था और वो किसी ना किसी तरीके से उनकी जान बचाना चाहते थे, मराठा आरक्षण उनको चाहिए था। वो चीज़ें उनके माइंड में बहुत दिनों से घूम रही थी, तो उसी लिए उन्होंने ऊपर गए, आधा एक घंटा उन्होंने घोषणाबाजी किया। उनको पुलिस ने और हमारे कुछ गांव वाले सब थे, उन्होंने सबने समझाने की कोशिश की, लेकिन उनके दिमाग में जो आरक्षण का ये हुआ था उसकी वजह से उन्होंने वहाँ से छलांग मारकर खुदकुशी कर ली।
आप चूंकि युवा हैं, मैं आपसे समझना चाहूँगा कि आरक्षण की मांग जो है वो नई नहीं है, बहुत पुरानी मांग है। शांतिपूर्ण तरीके से इससे पहले आंदोलन हो रहा था, हिंसक वारदातें हुई हैं। क्या आपको लगता नहीं है कि आत्महत्या जैसा खतरनाक कदम उठाना सही नहीं है?
बिल्कुल, आत्महत्या करनी ही नहीं चाहिए किसी ने भी, लेकिन जो ये जो सरकार है ये इतने दिनों से मराठा आरक्षण के लिए जितने भी लोग बैठे हैं उनको कुछ भी मीन्स अच्छे तरीके से उनको ट्रीट नहीं करते हुए, कुछ भी रिप्लाई नहीं करते हुए, सबको अभी तक सिर्फ एक होल्ड पे रखा हुआ है। तो इसका जो रोष है वो यूथ में और जो मराठा समाज के लोग हैं और अन्य लोगों में भी ये भड़कता जा रहा है। और इसकी वजह से
शत्रुघ्न काशिद जो हैं उनके परिवार में और कौन-कौन सदस्य है? कोई राज्य सरकार की तरफ से कोई अब तक मदद उनको मिल पाई है?
उनके घर में उनके माता पिता है, उनकी वाइफ है, उनके बच्चे हैं, उनके भाई है, ये सब लोग हैं। अभी गवर्नमेंट ने उनके लिए ट्वेंटी फाइव पच्चीस लाख का एक चेक वहाँ पे जारी किया है और उनके एक फैमिली मेम्बर्स को वहाँ पे एक गवर्नमेंट नौकरी देने का एक आश्वासन यहाँ पे दिया गया है और वो भी गवर्नमेंट जल्दी से जल्दी यहाँ पे पूरा करे, यही हम सब गाँव वालों को लगता है।
ठीक है, आप भाई हैं उनके, आप बताइए कि किस तरीके से कभी लगा कि भाई इस तरीके का कदम उठा लेंगे, आत्महत्या उनको करना पड़ेगा?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं लगा था, मगर वो जिस दिन से वो जरांगे पाटिल से मिलके उधर या वहाँ मिलने गए थे, वहाँ से उनको उसके मेन में ये बात बैठ गई कि जरांगे पाटिल कुछ तो कर रहे हैं, समाज के लिए कार्य कर रहे हैं, उसके उसको अपन सपोर्ट करना चाहिए। उस, उस
ठीक है, अभी परिवार में और कौन-कौन है और किस तरीके से आप ख्याल रख रहे हैं?
पर, परिवार में अभी उसके माता पिता है, मैं उसका भाई हूँ और उनकी औरत है, उसके तीन बच्चे हैं, दो दो तीन बच्चे हैं उनके।
हम्म ठीक है। तो आपने आ, सुना कि किस तरीके से गांव वाले जो हैं वो उदास हैं, उनके मन में दुख इस बात का है कि शत्रुघ्न ने आरक्षण की मांग करते करते आत्महत्या कर ली है। एक तरफ जहां पूरे राज्य भर में आरक्षण की मांग को लेकर हिंसक वारदातें हो रही हैं, वहीं दूसरी तरफ आत्महत्याएं भी जो हैं वो रुकने का नाम नहीं ले रही हैं और सरकार जो है वो अपना रुख साफ नहीं कर रही है। राजनीति जो है वो लगातार इस मामले में जारी है और जब हम आपसे बात कर रहे हैं उस वक्त भी खबर ऐसी आ रही है कि कम से कम तीन से चार लोगों ने और आत्महत्याएं की हैं। मराठा आरक्षण के नाम पर आत्महत्या करने वाले शत्रुघ्न काशिद के घर में हम इस वक्त मौजूद हैं। उनके परिवार वालों से हम आपकी बातचीत करवाते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार क्या परिवार वाले को कभी ऐसा लगा था कि शत्रुघ्न इस तरीके का जो है कोई कदम उठा लेंगे। आप अपना नाम बताइए और कभी आपको ऐसा लगा था कि शत्रुघ्न आत्महत्या जैसा कदम उठा लेंगे?
मेरा नाम रेखा संजय शिंदे है, मैं उनकी बहन हूँ।
हम्म,
हमें ऐसा कभी भी नहीं लगा था कि वो ऐसा कर सकते थे, कर सकते हैं।
हम्म,
पर अचानक ये आरक्षण का पीरियड आया
हम्म,
तो तो उन्होंने ये किया है। उन घोषणा करते थे, चार चार पाँच दिन लगातार गांव में फिर रहे थे कि वो घोषणा कर रहे हैं, एक मराठा लाख मराठा कह के।
हम्म,
हमने घर में बहुत समझाने का प्रयत्न किया लेकिन वो वो समझ नहीं पाए।
हम्म,
हमने बहुत बहुत समझाया उनको, नहीं समझे वो।
हम्म।
हमें जो करना है वही करूँगा बोला। आप कोशिश की हो, बहुत कोशिश की हमने, दो चार दिन से हम समझाते रहे उन्हें, पर वो नहीं समझा।
आप लोगों ने भी समझाने की कोशिश की होगी उन्हें।
वो कहा कि वो कहने लगा कि नहीं मेरे को आरक्षण का आरक्षण चाहिए, मैं जरांगे पाटिल जरांगे पाटिल का आ, समर्थक हूँ, ऐसा कहने लगा।
ठीक है, अब आप उनके फैमिली में और कौन-कौन है? आप बहन हैं। आ,
मैं बहन हूँ, ये उनका बेटा है बलिराम शत्रुघ्न काशिद, ये उनकी पत्नी है, बीवी है लोचना,
हम्म, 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 हम्म,
ये माँ है उनकी सरस्वती, ये वडील है, ये पिताजी है अनुराध काशिद, और वो बड़े भाई है भरत।
हम्म, हम्म, पिताजी। हम्म, हम्म, ठीक।
और।
आ, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप बताइए कि आ, सरकार की तरफ से कोई आप लोगों को मदद मिली है? कभी कुछ ऐसा लगा कि शत्रुघ्न इस तरीके का कदम उठा लेंगे?
नहीं लगा हमको शत्रुघ्न भैया ऐसे करेंगे, वो नहीं लगता ऐसे करेंगे। वो बोलते थे मराठा आरक्षण मिलेंगे, वो जरांगे पाटिल उपोषण को बैठे थे ना चालीस दिन, उस दिन से वो जानने को गए थे ना, वो उस दिन से बोल रहे थे हमको आरक्षण चाहिए, ऐसा चाहिए वैसा चाहिए।
हम्म, हम्म, हम्म।
वो घोषणा दे दे वो उन्होंने ये कर दिया।
ठीक है, अब उनके जो फैमिली आ, आ, आप लोग जो फैमिली मेंबर हैं तो किस तरीके से आगे जो ज़िंदगी चलेगी उसको लेकर क्या कुछ सोचा है?
उनकी फैमिली मेंबर है
सरकार की तरफ से कुछ मदद मिली है?
नहीं ना,
आ, सरकार से क्या कुछ कहना चाहेंगे, कोई अपील करना चाहेंगे?
हाँ हमारे फैमिली का मेंबर गया वाला है हम कैसे खाएंगे मैं मैं हम हम कैसे करेंगे कि हम मजदूर है शेतकरी है वो सरकार के तरफ से हमको मदद चाहिए ना कुछ तो भी।
ठीक है, तो ये शत्रुघ्न काशिद के घर वालों को आप सुन रहे थे।
हाँ।
इनका खास तौर पे ये कहना है कि शत्रुघ्न ने आत्महत्या की है, अब तक उनको कोई सरकारी मदद नहीं मिली है और ये चाह रहे हैं कि सरकार जो है सरकारी मदद इन तक पहुंचाए, साथ ही साथ जो आरक्षण है उसको लेकर जल्द से जल्द अपना रुख साफ करे। कैमरामैन प्रशांत माने के साथ कृष्णा ठाकुर, एबीपी न्यूज़, बीड।